परिचय। सर्दी का मौसम आ गया है। जल्दी सुबह तथा देर रात में सर्दी हो जाती है। ऋषि की माँ ने बक्से से ऊनी कपड़े निकाल लिए हैं। उन्होंने उन कपड़ों को धूप में सुखा भी लिया है। अब वे प्रयोग करने के लिए तैयार हैं। बच्चों, इस अध्याय में आप विभिन्न मौसम में पहनने वाले कपड़ों के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। कपड़ों के महत्व को बताना। गर्मी के मौसम में पहनने वाले कपड़ों को पहचानना। बारिश के मौसम में पहनने वाले कपड़ों को पहचानना। सर्दी के मौसम में पहनने वाले कपड़ों को पहचानना। कपड़ों का महत्व। मनुष्य गर्मी, सर्दी, बारिश और धूल से बचने के लिए कपड़े पहनते हैं। हम अलग-अलग मौसम के हिसाब से कपड़े पहनते हैं। गर्मी के मौसम में पहनने वाले कपड़े। गर्मी के मौसम में हम हल्के रंग वाले ठंडे सूती कपड़े पहनते हैं। आदमी सूती पतलून यानी पैंट तथा सूती शर्ट पहनते हैं। औरतें सूती स्कर्ट, सूती ब्लाउज तथा सूती साड़ियाँ पहनती हैं। सूती कपड़े गर्मी को दूर रखते हैं। हम गर्मियों में सैंडल और चप्पल पहनते हैं तथा जूते पहनने से बचते हैं। बारिश के मौसम में पहनने वाले कपड़े। बारिश के मौसम में हम ऐसे कपड़े पहनते हैं जो कि जल्दी से धुल जाएँ। हम अपने कपड़ों को बचाने के लिए बरसाती कोट यानी रेन कोट पहनते हैं। बरसाती कोट हमारे कपड़ों को बारिश से बचाता है। हम अपने पैरों को बचाने के लिए बरसाती जूते पहनते हैं। हल्की बारिश होने पर हम छाते का प्रयोग करते हैं। सर्दी के मौसम में पहनने वाले कपड़े। सर्दियों में हम स्वयं को गर्म रखने के लिए गहरे रंग वाले ऊनी कपड़े पहनते हैं। आदमी तथा औरतें दोनों ही स्वेटर, कोट, मफलर, दस्ताने, टोपी आदि पहनते हैं। कुछ लोग फर के कोट तथा चमड़े की जैकेट भी पहनते हैं। हम अपने पैरों के बचाव के लिए ऊनी मोजे तथा जूते पहनते हैं। हमने क्या चर्चा की?
कपड़े हमें गर्मी, सर्दी, बारिश तथा धूल से बचाते हैं। हम गर्मी के मौसम में हल्के रंग वाले ठंडे सूती कपड़े पहनते हैं। बारिश के मौसम में हम बारिश से बचने के लिए बरसाती कोट, बरसाती जूते तथा छातों का प्रयोग करते हैं। सर्दियों में हम स्वयं को गर्म रखने के लिए ऊन, चमड़े तथा फर से बने हुए गहरे रंग वाले कपड़े पहनते हैं।